बिकॉज कुछ इतना बड़ा मोमेंटम भी हमने कैच नहीं किया है और ना ही आज का ट्रेड ऐसा कुछ खास ट्रेड था। अभी दो लोगों के मेरे पास मैसेज आए कि इस स्टॉक के अंदर आपने एंट्री कैसे एग्जीक्यूट की, तो जस्ट उसी के लिए अब हमने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो भी बना देते हैं सेपरेट। तो बहुत कोई बड़ा ये वीडियो होने वाला नहीं है, जस्ट एक नॉर्मल सा वीडियो, और हो सकता है कि ये विदाउट एडिटिंग की वीडियो जैसा हम रिकॉर्ड कर रहे हैं वैसा का वैसा ही हम डाल दें। डे टाइम फ्रेम के ऊपर हम इतना फोकस नहीं करें क्योंकि सिर्फ इतना मान करके चलिए सारी लाइन्स को चलिए हम डिलीट कर देते हैं। प्रीवियस कुछ डेज में यह इसको सबसे अच्छा है कि हम ड्राइंग्स में सबसे पहले आपको समझा दें। प्राइस किसी एक लेवल तक अगर हमारा पहुंच रहा है, जैसे लो से अप साइड का मोमेंटम, एक अच्छा मोमेंट करते हुए प्राइस हमारा अप साइड तक पहुंचता है और वहां से इसके अंदर एक ब्रेकआउट आता है नीचे की तरफ, एक रेजिस्टेंस तक गया प्राइस, यहाँ पर जैसे ही पहुंचता है ना एक बड़ा एक मोमेंटम दिखा। जाते समय तो यहाँ पर काफ़ी सारा इसको स्ट्रेस करना पड़ा था अपने आप को, काफ़ी सारा स्ट्रगल करना पड़ता, रेजिस्टेंस बने ब्रेकआउट हुए, रेजिस्टेंस बने ब्रेकआउट हुए, रेजिस्टेंस बने ब्रेकआउट हुए। बट जब प्राइस गिर रहा है तो अचानक से एक कैंडल में ऊपर जाना और मतलब कुछ कैंडल्स में अपसाइड की तरफ जाना और वहाँ से नीचे की तरफ गिर जाना। अब होता क्या इसके बाद ही मान लीजिए कि प्राइस अगर हमारा उसी लेवल पर जाता है, सिचुएशन इस तरह की होती है या फिर अक्सर ऐसा होता है कि प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जाए ऐसे और फिर यहाँ से नीचे की तरफ गिर जाए। मतलब एक तरह से आप ऐसे समझिए कि प्राइस हमारा एक लेवल तक जा रहा है, इस तरह से गया, ये काफ़ी इसने मशक्क़त की अपसाइड में, अपसाइड पर जाने में, और यहाँ से ही बिल्कुल सीधे गिर गया। एक डाउनफॉल आया, बड़ा सा डाउनफॉल आया, सिर्फ गुजरात के इसमें ही नहीं किसी भी स्टॉक में देखिए। और अगेन प्राइस जब हमारा उस लेवल पर जाता है ना तो मोमेंटम में डाउन साइड की तरफ की देखने को मिलती है। हाँ, कुछ एक कंडीशंस हैं, वो कंडीशंस इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन एक मेन अपना Price Action क्या बनता है, लेकिन अपना मेन Price Action जो बन रहा है वो ये होगा। तो गुजरात गैस को लेकर के आप लोअर टाइम फ्रेम पर देखिए कि लोअर टाइम फ्रेम पर इसके अंदर क्या हुआ था। यहाँ तक प्राइस हमारा देखिए अप मूव इसने दिखाया, एक बड़ा सा अप मूव दिखाया, प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया और यहाँ से फिर ये गिर गया, और ये एक हमारा बना रेजिस्टेंस पॉइंट, मतलब प्राइस अप साइड की तरफ आया, एक रेजिस्टेंस पॉइंट बना और यहाँ से डायरेक्ट गिर गया, देख रहे हैं ये सीधे गिरा। अब होगा क्या है कि ये वाले जो पॉइंट्स हैं हमारे, ये हो जाते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमारे लिए। आज के ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए मेरी ये जगह कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे यहाँ पर, और प्राइस ने कुछ इस एक जगह पर अपना एक रेजिस्टेंस लिया था। जैसे कि आप ये रेड वाली कैंडल देख रहे हो, एग्जैक्ट आप इसको मार्क कर लो, ये रेजिस्टेंस पॉइंट है, ये बन सकता है आगे चल करके यही लेवल हमारा रेजिस्टेंस बन सकता है। ऐसा क्यों? अब देखिए यहाँ पर भी एक बेसिक सा Price Action आता है, लाइक कोई एक आपका क्राइटेरिया है, प्राइस हमारा ऐसे हाइज को वो प्रोटेक्ट कर रहा है और लोज को ब्रेक कर रहा है, इस तरह से ही नीचे की तरफ गिर रहा है, एक साइड में मोमेंटम होता है एक तरह से। और प्राइस ने यहाँ पर क्या किया, अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, इस तरह से किया और अपने रेजिस्टेंस को अप साइड की तरफ ब्रेक कर दिया। हमें तो लगा कि अरे वाह ब्रेकआउट हो गया, प्राइस तो हमारा ऊपर चला जाएगा, बट ये ब्रेकआउट एक्चुअली यहाँ से गिरने का सिम्टम था। इसने सभी लोगों के स्टॉप लॉसेस यहाँ से लिए और फिर यहाँ से इसका मोमेंटम डाउन साइड की तरफ का चालू हो गया। अब देखिए यहाँ पर गौर करने वाली चीज़ क्या है कि फर्स्ट कैंडल जो हमारी ऊपर की तरफ निकली थी, ये वाली कैंडल, ये हमेशा एक रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट करती है, हमेशा एक रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट करेगी। अभी देखिए आप इसका एग्जांपल भी देखोगे गुजरात के इसके अंदर ये कुछ पॉइंट्स हैं लोअर टाइम फ्रेम के अंदर, इसको फाइव मिनट में या चलिए थ्री मिनट ही कर लेते हैं, क्योंकि एंट्री के कंफर्मेशन जो हमने इसके अंदर आज लिए थे ना वो थ्री मिनट्स के थे। दो प्राइस एक्शन हमने आपको बताया। ये जो पॉइंट्स बने हैं ये आज के लिए हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल था, ठीक है। अब देखिए तीसरी चीज़, थर्ड पॉइंट है कि प्राइस के अंदर मान लीजिए कोई एक हाई लो और ये हाई, ये मोमेंटम हुआ, यानी कि ये वाला जो अपना एरिया है जो मेरा स्विंग हाई बना था, एक ये रेजिस्टेंस पॉइंट था, प्राइस ने अपने इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट कर ऊपर की तरफ निकल गया। अब अगर इसको ऊपर जाना तो ये चला जाना। Resistance become support, support become resistance. इन दो लाइंस को एक कविता की तरह आप रट लीजिए, क्योंकि हमेशा कोई भी टाइम फ्रेम हो, किसी भी मार्केट में आप काम करो, ये हमेशा काम में आता है। यहाँ पर क्या हुआ है, ये पॉइंट मेरा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है जहाँ पर ये हमने एरो भी साइन किया। नीचे की तरफ अगर मार्केट गिरती है तो सेम रेजिस्टेंस हमारा एक सपोर्ट की तरह रिएक्ट करेगा, बिल्कुल करेगा, हर बार करता है। प्राइस एक्शंस दूसरे दूसरे होंगे, प्राइस आपको इन्फॉर्म दूसरे दूसरे तरह से करेगा। हो सकता है कि यहाँ पर प्राइस रुके ना, सीधे गिर जाए। हमें यहाँ पर कंडीशंस अपनी मैच करनी होंगी। अभी के लिए बेसिक चीज़ जो क्या होगी कि प्राइस हमारा अगर अप साइड की तरफ गया है तो अगर ये वाला पॉइंट हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस हमारे इस रेजिस्टेंस को अप साइड की तरफ ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकल रहा है, और अगर नीचे की तरफ मार्केट आती है तो सेम लेवल हमारा सपोर्ट, और अगर यहाँ से नीचे की तरफ निकला तो मतलब कि यही लेवल आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाएगा। आपको अगर कोई मेजर डिसीजन लेना है ना स्टॉक के अंदर या किसी भी प्राइस के अंदर, आप इस एक लेवल से ले सकते हो। इसके बाद में वॉल्यूम्स के रोल यहाँ पर देखिए कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकल रहा है, लो हाई। अब अगर ये नीचे की दिशा तक आया, ये वाला पॉइंट और ये मेरा सपोर्ट बना, ये सपोर्ट पॉइंट बना, यहाँ पर प्राइस ने ब्रेकआउट किस जगह पर दिया, इस एक जगह पर हमारे रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया। आप यहाँ पर वॉल्यूम्स चेक कर लेना, कर लेना एक बार। अगर हैवी volume के साथ प्राइस ब्रेकआउट मार रहा है हमारी इस वाली जगह पर तो इसको ऊपर निकलना होगा। और अगर प्राइस हमारा वापस से सेम क्वांटिटीज को ट्रेड करने लगता है, मतलब इसी volume के अंदर आकर के प्राइस हमारा ट्रेड करने लगता है यहाँ पर ऐसे, बहुत हद तक चांस होगा कि प्राइस हमारा ऊपर की तरफ ना निकल पाए। और डे टाइम फ्रेम के जिस लेवल से टकरा करके प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा, हम इसी को अपना मेन रेजिस्टेंस पॉइंट मान करके यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। मेरे ट्रेड एग्जीक्यूट करने का मतलब कि क्या हम बता रहे हैं अभी, हमने एंट्री गुजरात गैस के अंदर किस तरह से ली, तो सेम पॉइंट्स हैं। देखिए कि यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम के अंदर प्राइस ने एक मोमेंटम हमें अपसाइड की तरफ दिखाया, गिरा मार्केट, मार्केट गिरी, यहाँ से फिर ऊपर की तरफ चली गई, एक volume ब्रेकआउट दिया, और प्राइस जब वापस से हमारा सेम लेवल के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा ना, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। देखिए इस चीज़ को समझिए, आपको प्राइस को जब ट्रेड करना है ना तो एक बड़े प्रोस्पेक्टिव में उसको सबसे पहले समझना होगा। कोई भी technical analysis इसके अंदर नहीं करनी है, जस्ट आंखें खुली रखिए और चार्ट को समझने की कोशिश कीजिए। टाइम फ्रेम्स चेंज करिए। आपने एक वर्ड सुना होगा multi time frame analysis. Multi time frame analysis का मतलब ये थोड़ी ना है कि आप पाँच मिनट, तीन मिनट, पंद्रह minute, one hour, four hour, day, monthly, weekly, इस पर नहीं, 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 ज़रूरत ही नहीं है। जो आपके अपने टाइम फ्रेम्स हैं, लाइक वन टू या थ्री टाइम फ्रेम्स हो सकते हैं। जैसे हमारा क्या है, हम थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम में देखिए, जैसे हम एग्जांपल कर रहे हैं, अक्सर आप देखते हो कि हम फाइव मिनट में ही करते हैं, तो ठीक हम थ्री मिनट में भी कर लेते हैं, डे टाइम फ्रेम पर भी कर लेते हैं।
आपका अपना क्या है ये देखना पड़ेगा। वापस आते हैं अपने पॉइंट्स के ऊपर। एक बड़े प्रोस्पेक्टिव में आपको देखना पड़ेगा मार्केट को। सबसे पहले ओवरव्यू क्या हो रहा है, मार्केट की कंडीशंस क्या हैं, और जब हम इन मार्केट की कंडीशंस को देख रहे होते हैं ना, तो यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी आपको technical analysis नहीं करना पड़ेगा। एक ओवरव्यू कि मार्केट कर क्या रही है, मार्केट स्ट्रक्चर किस तरह का बना रही है, ओवरऑल सेंटीमेंट क्या है, ओवरऑल सेंटीमेंट्स क्या है, ये सारी चीज़ें। इसके बाद में जब हम एक इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि ओके अब हमको समझ में आ रहा है कि किस तरह के मोमेंटम्स हो रहे हैं, अब ज़रूरत पड़ती है छोटे टाइम फ्रेम पर कंफर्मेशंस लेने की, तब हम देखते हैं इन सारे टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं, इन सारी टेक्निक्स का सहारा लेते हैं। आप कहिए कि ये टेक्निक्स ज़रूरी हैं या ये नहीं, इन टेक्निक्स से ज़्यादा ज़रूरी हैं ये ओवरव्यू वाले पॉइंट्स। इनकी इंपॉर्टेंस अपनी जगह पर है लोअर टाइम फ्रेम्स की, और हायर टाइम फ्रेम की अपनी जगह पर। चार्ट को देखने के बाद में आप अपनी समझदारी से उस चार्ट को कितना समझ पाते हो, ये बहुत मायने रखता है। ड्राइंग्स वगैरह काफ़ी हो गई, अब charts पर आते हैं सीधे। देखिए डे टाइम फ्रेम पर हमने क्या, हायर टाइम फ्रेम पर हमने क्या बताया कि प्राइस के जो मोमेंटम्स हुए थे, यहाँ पर देखिए प्राइस अप साइड की तरफ आया ना, इसने यहाँ पर एक मूव दिखाया हमको, सेम लेवल हमारे रेजिस्टेंस पॉइंट आज के। प्राइस देखिए आज ओपन हुआ है तो इसने स्टार्टिंग में ही हमें थ्री परसेंट का मूव दिखा दिया। आइडियली देखे, देखा जाए तो हम स्टॉक को ट्रेड नहीं करना चाहिए था बिकॉज स्टॉक काफ़ी चल चुका है, लेकिन फिर भी ट्रेड कर दिया। आदत से बाज कौन आने वाला है, हमको मालूम है कि ठीक है मोमेंटम्स कम हो सकते हैं। यहाँ पर हम ये भी देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स के ठीक ठाक ब्रेकआउट हमको देखने को मिल रहे हैं और मेरे लेवल के ऊपर में जाकर के प्राइस निकलने की भी कोशिश कर रहा है, फेल हो गया, नीचे की तरफ आ गया। ओके, अब हमें मतलब कि शॉर्ट कर देना है क्योंकि प्राइस हमारा ऊपर की तरफ सस्टेन नहीं कर पा रहा है। अब अगर नीचे शॉर्ट करना है तो हमने लेवल फाइंड किया, शॉर्ट कर दिया। पूरे दिन देखिए मार्केट हमारी साइड में पड़ी रही, कोई मोमेंटम बड़ा नहीं दिखाई पड़ा। हाँ, आखिरी तक आज हमने अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपनी मैसेज किया था। TELEGRAM CHANNEL अगर आपने मेरा ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हो। अभी तक कुछ दिनों से कुछ भी स्टॉक्स वगैरह हम शेयर नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि अपने घर पर हम जो हमारी डेस्क वहाँ पर नहीं है। अभी थोड़ा सा समय मिला है तो हम ये वीडियो बना रहे हैं छोटा सा। अब यहाँ पर देखिए अपने ग्रुप पर जो हमने आज इन्फॉर्म किया था कि एकदम लास्ट में एस्प्रेसो का मैसेज आया था, नोटिफिकेशन जो उनका आता है कि तीन अठारह कर दिया गया समय बढ़ा करके थ्री एटीन। तो थ्री एटीन तक हम वेट करते रहे। हम लोग चलिए अगर आज नोटिफिकेशन आया तो उसका देखते हैं क्या फ़ायदा हुआ, तो फ़ायदा हुआ <laughs> तो थ्री एटीन तक हम बैठे रहे इसके अंदर। देखिए यहाँ पर अपनी ट्रेड बुक ओपन नहीं की, ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं, लॉगिन करते हैं इसको सबसे पहले। ओके, प्री लॉगिन होंगे, नहीं प्री लॉगिन नहीं है, पासवर्ड डालते हैं। ओके, तो पोजीशन बुक देखिए आप, पोजीशन बुक में ओवरऑल 4956, अभी हमने बताया ना कि कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं था, मार्केट पूरी तरह से साइडवे मार्केट थी। ऑर्डर बुक आप यहाँ पर देखोगे तो 16 कुछ 1650 क्वांटिटीज के साथ ये ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया था सेल साइड पर। हम्म, यहाँ पर देखिए सेल साइड पे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया, फुल एग्जीक्यूटेड 457 और दो रुपये का हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ था, 459 रुपीज़ का स्टॉप लॉस था। पूरे दिन हम इसको होल्ड करते हैं, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। और जो हम यहाँ से बाहर हुए मार्केट प्राइस, मतलब मार्केट ने हमको बाहर किया है 453.99, तो फोर फिफ्टी फोर आप मान सकते हो, कोई फोर फिफ्टी फोर रुपीज़ के लेवल्स पर हम यहाँ से बाहर हो गए। तो फोर फिफ्टी फोर का लेवल कौन सा होगा हमारा, ये वाला। तो बिल्कुल जब मार्केट ने हमको बाहर किया ना तब हम बाहर हुए, पूरे दिन हमने वेट किया। तो एक तरह से कह जितनी अपनी क्षमता थी हमने वहाँ तक होल्ड कर लिया। तो ये तो बात हो गई ओवरऑल हमारे प्रॉफिट्स की, है ना। पोजीशन बुक में आते हैं वापस से, तो फाइव थाउजेंड के अराउंड हमारा प्रॉफिट है, फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड कुछ ब्रोकरेज वगैरह कटेगी, three, three hundred, three hundred के अराउंड हमारी ब्रोकरेज कटती है, तो वो कट के चार साढ़े चार हज़ार रुपये आ जाएंगे अपने हाथ में। तो ठीक है, इतना काफ़ी है। तो ये तो बात रही अपने पोजीशन बुक्स की। अब देखिए यहाँ पर हम क्या समझा रहे थे आपको, ये हो गया मेरा एक ओवरव्यू कि प्राइस का एक रेजिस्टेंस हमने देख लिया कि कहाँ पर है, और यहाँ से जब प्राइस मेरा बाहर की तरफ जा रहा है तो इसके ब्रेकआउट में फेल होते हुए नजर आ रहे हैं, बिकॉज प्राइस इसके नीचे आ गया है और हमारी इस रेड वाली कैंडल के नीचे आकर के ये शॉर्ट कर रहा है, बार बार अपने आप को गिराने की कोशिश कर रहा है। जो अभी हमने आपको एक स्ट्रक्चर बताया था प्राइस का, याद है कि प्राइस में एक हाई लगा, लो और हाई, ये वाला मोमेंटम बताया था ना जिसका ब्रेकआउट होता है। अब अभी देखिए कि क्या हुआ गुजरात का इसके अंदर, ये देख पा रहे हैं एक हाई, हाई के बाद में एक लो, और लो लगने के बाद में अगेन एक हाई, लो हाई लो, और ये, ये समझ में आ रहा है। अब यहाँ पर volume देखिए आप किस तरह की बन रही है, volume के साथ प्राइस ने ब्रेकआउट दिया ना अप साइड की तरफ, इस वाली जगह पर, इस एक पॉइंट पर volume के साथ, बट प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ निकल, यहाँ तक निकल गया ना। अब जैसे ही प्राइस हमारा नीचे की दिशा में आकर के ट्रेड करने लगा, यहाँ से हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। और ये वाली जो मेरी कैंडल है ना 354 की कैंडल, एग्जैक्ट हमने क्या किया अपने डे टाइम फ्रेम के लेवल के नीचे और इस वाली कैंडल के ऊपर हमें अपना स्टॉप लॉस लगाना था, इन दो लाइंस के ऊपर हमारा स्टॉप लॉस जाना था। अप साइड की लाइन को देखिए हमने डिलीट कर दिया, तो 358.80, 359, 359.20 इसके बीच में हमें अपना स्टॉप लॉस रखना था। तो एग्जैक्ट हमने 359 पर अपना स्टॉप लॉस रख दिया, खत्म। ये मेरा स्टॉप लॉस का एरिया बना। और जहाँ पर हमने, हमने अपनी एंट्री ली है, आप देख रहे होगे 5 मिनट पर अपनी एक कैंडल बनी थी 357, इसका एरिया, हाँ एग्जैक्ट ये मेरी कैंडल थी 10 बजे की कैंडल। आप 5 मिनट पर देखोगे तो शायद 5 मिनट पर भी एक ग्रीन कैंडल है जिसका हमने लो मार्क किया, 5 एग्जैक्ट ये वाली कैंडल देखिए, है ना, 10 बजे की कैंडल। और 3 मिनट पर भी, 3 मिनट्स पर भी टेन, टेन ए एम की ही कैंडल है। आप इसका जब एग्जैक्ट लो पॉइंट देखोगे तो 457 आएगा और स्टॉप लॉस हमारा 359, जो भी हमने आपको बताया। वापस से चलते 3 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। 3 मिनट का टाइम फ्रेम में हम इतना रिकमेंड नहीं करते कि आप 3 मिनट के टाइम फ्रेम पर जाकर के ट्रेड एग्जीक्यूट करो, बिकॉज फॉल्स सिग्नल यहाँ पर ज़्यादा मिलेंगे। ये वीडियो हम क्यों बना रहे हैं फिर से बता दें कि एंट्री हमने गुजरात गैस के अंदर किस लिए ली, तो क्योंकि हमने 3 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर ली तो इस वजह से इसको ओपन करना बनता है, इस वजह से यहाँ पर हम इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि कल आप 3 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाओ, जितना हो सके ना हायर टाइम फ्रेम पर ही रहो। 5 मिनट हो गया, 15 मिनट हो गया ना, लेकिन 3 मिनट बहुत ज़्यादा रश हो जाएगा, यहाँ पर आपको फॉल्स सिग्नल बहुत मिलेंगे, तो जितना हो सके अवॉइड करो। ये ओवरऑल अपनी एनालिसिस थी आज की कि यहाँ पर देखिए जैसे ही प्राइस मेरा ऊपर की तरफ गया ना, हमारे हायर लेवल से भी देखा ना कि प्राइस कैसे टकरा करके नीचे की तरफ गिरने लगा था, तो एक तो वो नीचे की तरफ आया और अगेन प्राइस हमारा हमारे रेजिस्टेंस के अंदर यहाँ से इसने सपोर्ट लिया और सपोर्ट को जैसे ही डाउन साइड की तरफ इसने ब्रेक किया, यहाँ पर हमने इसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया।
इस लेवल पर, इस ग्रीन वाली कैंडल के लो के नीचे, और यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। जो भी पॉइंट्स अभी हमने बताया ना एग्जैक्ट वैसे ही यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। कहीं पर भी अगर आपको एंट्री अगर एग्जीक्यूट करनी, आपके पास अपनी एंट्री की फॉर्मेशंस होनी चाहिए। अपनी फॉर्मेशंस हम गलत बोल रहे हैं, आपके पास अपनी एंट्री की कंफर्मेशंस होनी चाहिए। वो प्राइस स्ट्रक्चर हो सकता है, वो कैंडल स्टिक्स की कुछ फॉर्मेशंस हो सक-, हो सकती हैं, वो ग्रुप ऑफ कैंडल्स हो सकता है, वो एक सिंगल कैंडल भी हो सकती है, है ना, कुछ भी। लेकिन एक ओवरव्यू आपके मन में होना चाहिए कि करना क्या है। जब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि प्राइस मेरा एक बड़े लेवल से टकरा करके नीचे की तरफ गिर रहा है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट में, अब इसको जाना है तो ऊपर ऊपर चला जाए, फिर ये हमारे रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके उसको सपोर्ट में क्यों कन्वर्ट कर रहा है, सपोर्ट में कन्वर्ट कर रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि ये एक रिट्रेसमेंट है जिसको कि हम लोग यूज़ कर सकते हैं अपने इंट्राडे ट्रेड के लिए। थोड़ा बहुत अगर पैसा बनता है तो हम बना लेंगे। तो प्राइस यहाँ से देखिए, हालांकि नीचे नहीं गिरा ये, उतना उतना नीचे नहीं गया है, क्योंकि टारगेट जो हम इसके अंदर अपने लगा करके बैठे थे ना, इस वाली कैंडल को हमने अपना टारगेट माना था यहाँ पर, वहाँ तक तो फिलहाल नहीं आया प्राइस, तो उसको तो बेकार है कहना, लेकिन हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि यहाँ तक मार्केट को गिरना चाहिए। साइडवे है, क्या ही करेंगे उसके अंदर। इस तरह से प्राइस को हमने एनालाइज किया था। आई होप कि कुछ ना कुछ जो भी पॉइंट्स हमने आपको समझाने या बताने की कोशिश की है, क्लियर कर पाए होंगे। सो थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में। कोई भी अगर स्टॉक वगैरह होंगे तो अपने ग्रुप में हम शेयर कर देंगे। So thanks and we will meet again.